Hello Everyone, आप सभी का मेरी math class में स्वागत है। आज की कक्षा है कक्षा छः, विषय गणित, पाठ का नाम है prakritik sankhya और आज का हमारा टॉपिक है प्राकृतिक संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। ये prakritik sankhya चैप्टर का लास्ट क्लास है, आज ये चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। इससे पिछली मेरी दोनों वीडियो को आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाकर, या मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों चैनलों दोनों वीडियोस का लिंक दे दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक प्राकृतिक संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। तो प्राकृतिक संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण बहुत ही आसान है। एक सरल रेखा होती है। प्राकृतिक संख्या हमारी एक से शुरू होती है, तो हम एक और ये बराबर दूरी पर होने चाहिए। जैसे एक एक सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है तो सारी एक सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर होनी चाहिए। अगर दो सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है तो सारी संख्याओं के बीच दो दो सेंटीमीटर का डिस्टेंस ही होना चाहिए। एक, दो, तीन, चार, ऐसे ही ये संख्याएं अनंत तक होती हैं। ये है प्राकृतिक संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। ध्यान देने वाली बात यहाँ पर बस यही है कि जब संख्या का निरूपण करेंगे तो इनके बीच जो दूरी है वो हर एक संख्या के बीच बराबर होनी चाहिए। इस संख्या रेखा की सहायता से हम अनुवर्ती और पूर्ववर्ती संख्याएं बहुत आसानी से बता सकते हैं। जैसे हम सात की अनुवर्ती कौन सी है? आठ। सात की पूर्ववर्ती कौन सी है? छः। छः की अनुवर्ती कौन सी है? सात। छः की पूर्ववर्ती कौन सी है? पाँच। इस तरह से समझाना आसान है। ठीक, इसी की सहायता से हम अब क्रमागत संख्याओं को पढ़ा सकते हैं। क्रमागत संख्या क्या होती है? क्रमागत संख्या कहते हैं जो लगातार आती हैं, एक के बाद एक। क्रम मतलब क्रम से, आगत मतलब आती हैं, जो संख्याएं क्रम से आती हैं। जैसे दो की तीन क्रमागत संख्या लिखनी है तो हम संख्या रेखा की सहायता से इसे आराम से लिख सकते हैं, हालांकि लिख हम वैसे भी सकते हैं। दो की तीन क्रमागत संख्या है, दो की तीन मतलब दो से आगे आने वाली तीन संख्या है। कौन कौन सी? तीन है, चार है, पाँच है। तो इसका उत्तर होगा तीन कौमा चार कौमा पाँच। ठीक, आठ की चार क्रमागत संख्याएं, तो आठ से आगे आने वाली चार संख्या कौन कौन सी हैं? एक है नौ, एक है दस, चार पूछी हैं, एक ग्यारह और एक बारह। इसी तरह से पाँच की दो क्रमागत संख्याएं, तो पाँच के आगे की दो संख्याएं कौन सी हैं? छः और सात।
उम्मीद है आपकी समझ में आ गया होगा प्राकृतिक संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण और क्रमागत संख्याएं क्या होती हैं। अब प्राकृतिक संख्याओं में हमारा पिछले कराए गए सवालों का एक revision है, उस सवाल को मैं बता रहा हूँ। सवाल है, सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखिए। सबसे पहले हमें सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखनी है, फिर इसकी हमें अनुवर्ती ज्ञात करनी है, अनुवर्ती या उत्तरवर्ती, जो मैंने अभी पीछे बताया था। सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या मैं पहले लिखना बता चुका हूँ, तो सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे सबसे पहले सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या। मैंने बताया था बड़ी संख्या में जितने अंकों की पूछे उतनी बार नौ लिख देते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये है सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या। मैं revision के तौर पे यहाँ पर यही बता देता हूँ, अगर सात अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखनी होती तो एक लिखते हैं और जितने अंकों की लिखनी है उसमें उतनी उससे एक कम जीरो लगा देते हैं, यानी कि एक लिख के यहाँ पर छः जीरो लगा देते तो सात अंकों की सबसे छोटी संख्या आ जाती। हालांकि वो इस सवाल में नहीं है, पर मैंने एक revision के तौर पर बता दिया है। अब हमें इस सवाल में क्या ज्ञात करनी है, इसकी अनुवर्ती। अनुवर्ती का मतलब मैं पहले बता चुका हूँ, एक जोड़ना, एक आगे वाली संख्या। तो इसकी अनुवर्ती संख्या निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें एक जोड़ देंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इसमें एक जोड़ेंगे। अगर हम इस संख्या को ध्यान से देखेंगे तो ये आठ अंकों की सबसे छोटी संख्या है, क्योंकि इसमें सात जीरो हैं और एक एक है। तो अगर सात अंकों की सबसे बड़ी संख्या के उत्तरवर्ती निकालते हैं तो वो आठ अंकों की सबसे छोटी संख्या आती है। ठीक, अगला सवाल। अगला सवाल है, अंक जीरो छः नौ पाँच से बनने वाली सबसे बड़ी व सबसे छोटी संख्या लिखिए। इन चार अक्षरों से बनने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या हमें लिखनी है। इस सवाल में जीरो आ रहा है, तो यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात है, सबसे बड़ी संख्या क्या कौन सी होगी जो इन अक्षरों से बनेगी।
सबसे बड़ी संख्या। इसे लिखने का रूल ये है कि सबसे बड़ा अंक सबसे पहले आएगा। इसमें सबसे बड़ा अंक है हमारा नौ, इसके बाद इससे छोटा अंक आएगा छः, उसके बाद उससे छोटा अंक आएगा पाँच, और इसके बाद लास्ट में उससे भी छोटा अंक आएगा ज़ीरो। ये इन चार अक्षरों से सबसे बड़ी संख्या बनेगी। अब यहाँ पर सबसे छोटी संख्या ध्यान देने वाली बात है। अब हम लिखेंगे सबसे छोटी संख्या। सबसे छोटी संख्या लिखने के लिए सबसे पहले लिखेंगे सबसे छोटा अंक यानी कि ज़ीरो, फिर लिखेंगे छः, फिर लिखेंगे पाँच, फिर लिखेंगे नौ। ये है सबसे छोटी संख्या। क्या ये सही है? ध्यान दीजिए, क्या ये जो हमने सबसे छोटी संख्या लिखी है क्या ये सही है? जी नहीं, क्योंकि यहाँ हमें चार अंकों की संख्या लिखनी है और ये हमारे केवल तीन अंक रह गए, क्योंकि शुरू में ज़ीरो लगने से इस संख्या में केवल तीन अंक रह गए हैं। तो सबसे छोटी संख्या ये नहीं होगी। हालांकि इसमें पाँच पहले आता फिर छः आता, तो सबसे छोटी संख्या ये नहीं होगी। सबसे छोटी संख्या लिखने के लिए क्या करेंगे हम, हम सबसे पहले पाँच, उसके बाद जीरो लिखेंगे। सबसे पहले छोटा अंक पाँच, फिर ज़ीरो, फिर छः, फिर नौ। ये है सबसे छोटी संख्या। पहले सबसे छोटा अक्षर, हालांकि ज़ीरो है सबसे छोटा अक्षर, पहले उसे पर नहीं लिखेंगे, पहले हम लिखेंगे पाँच, उसके बाद फिर तुरंत जीरो लिख के और फिर हम बढ़ते क्रम में संख्याओं को लिख देंगे। तो सबसे छोटी संख्या ये है, सबसे बड़ी संख्या ये है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यही है कि ज़ीरो शुरुआत में नहीं आना चाहिए। यदि ज़ीरो शुरुआत में आ गया तो वो संख्या तीन अंकों की रह जाएगी। अब ये prakritik sankhyaओं वाला आपका जो टॉपिक है वो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है और अब अगली क्लास पूर्ण संख्याओं से शुरू होगी। तब तक आप हमारी prakritik sankhyaओं की सारी वीडियोस को देखें, उनका revision करें और यदि आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं या फिर हमारी मेल आईडी पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।